नमस्कार मैं अमंदी पिलानिया और आप देख रहे हैं पंजाब के इसरी टीवी हर्याना में जिस गड़ी का लंबे समय से हर्याना के वाशियों को इंतजार था वो गड़ी आ चुकी है पांच साल में सरकार चुनने का जो समय है ओ अब हर्याना में आ चुका है आज 3 अक्तुबर का दिन है आज शाम 6 बजे जो चुनाव पर चार लगातार हर्याना में सबी पार्टियां और निर्दलिया उमिदवार लगातार कर रहे थे आज वो चुनाव पर चार थम जाएगा और पांस तारिक को हर्याना के मददाता अपना मत का परियोग करके नई सरकार का गठन करेंगे अभी फिलाल हम हर्याने की सबसे चर्चित सीट उचाना विदानसबा में मोजूद है और उचाना विदानसबा की बात करें तो उचान विदानसबा से जैजपी पार्टी की तरफ से हर्याने के पूरो उप मुख्या मंतरी दुशन चोटाला उमिदवार है भाजपा की रूप में यहांपर अपकी बार दिखाई दे रहे हैं। उचाना की कपास मंडी में हर्याना के मुख्या मंतरी नायाप सैनी एक रेली करने वाले हैं देविंदर अत्री के समर्थन में वोट की अपील उचाना विदानसभा के लोगों से करेंगे वहीं पर कल جेजबी पार्टी और voorbeeld असिस पी पार्टी ने एक साजी रेली की थी जन आसिस रेली वहाँ पर उन्होंने एक अपील की उचाना के लोगों से कि जेजबी पार्टी के जो उङदवार हैं दुशन चोटाला उसके पक्स में वोट की अपील की अलेवा गाउं में कुमारी सेलजा ने भी बरजेंदर सिंग के लिए करेली का आयोजन किया वहीं पर आज आमादीम पार्टी के जो उमीद्वार हैं पवन फोजी उनके लिए मुख्यमंत्री दिल्ली मुख्यमंत्री आतीसी यहाँ पर एक रोड़ शो का आयोजन भी करेगी लगातार सभी नेता अपने अपनी पार्टी के मिद्वारों के लिए यहाँ पर रोड़ शो करने वाले हैं या पर परचार करने वाले हैं या कर चुके हैं यहाँ पर उचाना के लोकल लोग मौजुद हैं उनसे जानते हैं उ है किछुट काम नहीं किया इन होने दुनिया जनता सब बदलाव की तरफ चदरी है और बदलाव भी एकblowing पार्टी के साथ बदलाव के तरफ जनता शयोग दे रही है किस आम पार्टी के आम आदमी भी निर्दलिय चुनाओ भी लड़ा जा रहा है किस आम की बात कर रहे हैं हम आम पार्टी अब चाहते हैं आज मुख्य मंतरी भी आने वाले दिल्ली की जो मुख्य मंतरी है आतिसी वो भी आईगी कुछ फरक पड़ेग का ऊचणा में हां बहुत फरक पड़ेगा उनके आने से जनता मैं बहुत अच्छा रोश होगा उतको देखने से कभी आया हम पार्टी ऊपर दी जारी है अपर उनके आमादिम पार्टि के उनका कितना परभाव देखते हैं अब उचाना में बहुत बढ़ी आप चल रहे हैं हुचाना अक्षितर के अंदर और बहुत ही निती के नेक है बहुत बढ़ी आपको जी बाई पर हुआं कुमार जी बहुत ऑच्छे हैं बिल्कुल इस बड़े बड़े गराने हैं दुशन चोटाला चोदरी बरेंदर शिंग उनसे मुकाबला कर पाएंगे आप पहुन पोजी उनके टकर में चल रहे हैं बिलकुल आची तरह और इनको शिस्कत देंगे आची तरह क्योंकि इनसे लोग बहुत नराज हैं बड़े-बड़े बड़े जड़ पड़ाओं को खत्म करने के लिए जनता बहुत राजी हो रही हैं लेकिन जनता का भी मुंड बदली हो गया है आम पार्टी की तरफ रुख हो है उनका ज्यादा आपके क्या मुद्दे हैं और किन मुद्दक तहट अब की बार वोट डालने वाले आप अब की बार हम विकास पर वोट डालेंगे यहां उचाना में आज तक जितनी भी पार्टीयों की सरकार आई बड़े-बड़े राजगरानों किसी ने कुछ नहीं किया जी अगर वो कर विकास का रिया हुआ है। निकले जिन जिले निवे निकले हैं यह लेकिन विकास कईबही नहीं दिखाई देर आप कहीं बहुत टाइ। आलपकी बार जी ऐसा कंड़ेट देखेंगे जो बिल्कुल इमानदार और बढ़िया हो आम आदमी पार्टी ने पवन फोजी को कंड़ेट बना है इससे अचा कंड़ेट उचाना को कभी नहीं मिल सकता और इसी पर हम पूरा वो करेंगे और पूरा बोट इसी को देंगे बोजी आपने बताया पूरो सैनिक हैं पूरो सैनिक का कितना परभाव पड़ेगा यहां पर पूरो सैनिक का बहुत अच्छा परभाव जी इसकी चवी बहुत ही साफ सुत्री है और इनकी पार्टी की केजरिवाल की आम आदमी के लिए सबसे बेस्ट पार्टी है यह अपने क आप करेंगी परेंदर शिंग ने विकास निए पचास साल की राजनेती हो गई उनकी आयसे तो नारमली विकास सारी दुनिया करती आई है यह जू के सिंदे कुछ नहीं है कोई कूछ नहीं है कोई फैक्टरिय एरिया कुछ पूर्जगार तो लाची बच्चों लिए सारे बे रोजगार की बात कर रहे हैं तो रोजगार के मामले में आमादीव पार्टी को किस परकार देखते हैं पवन फोजी यहां पर उमिन दुवार है वह तो बहुत अच्छी परकार से बोट और सपोर्ट दे जाएगी तो दुशन चोटाला उप मुख्यमंत्री रहे हैं तो किस प यहिरे लोगा धृता जीन पांटी पैसा नहीं यहां चन्दा देशन निदो लोग देने लिक ठीक हैं अएक जोड़ी करके मांगने लेगा उस्ताबटी पैसा काँसे आएगा पुरा इखटे पैसा इदे रहे हैं ओ थीग हो करते हैं जिए आप किस प्रकार देखते हैं चुनाओं को क्या रहेगा रहे आपकी बार उचाना में उचाना वारी आपके अब की बारतिय खुए रहे हैं युणिनुन से जुड़े हैं तो यहां पर और लोगों से भी बात करने की कोशिश करते हैं या क्या कुछ कहना चाहते हैं क्या मुद्दे हैं क्योंकि दुशन चोटाला और ब्रेंदर प्रिवार की कह सकते हैं या पर राजनिती खासी तोर पर देखी जाती है और हर्याना की सबसे चर्चित सीट उचाना विदानशवा को माना जाता है सबी लोगों के अपने अपने स्तर पर मुद्दे होते हैं शिक्षा रोजगार सवास्त है तो ताउसे बात करते हैं ताउ राम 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 नहीं आप बताए बुजर्गों के लिए काम किया है बात पाने ना किमें ने करें कि अच्छा करते हैं गठमंदन की सरकार में पैंसन की वर्दियों यह पैंसन बढ़ी है बुड़ापा पैंसन में यह यह उतना बदा है पैंसन तो को यह उगदान नी उसमें कि अधान का अधानों की घृट कोशन ने काम किया है ना जी कुछ ने काम करें बढ़ा कोनी है तो आप किसे डाल रहे हैं वोट आम पर्टी डाल रहे हैं अखोन हमीदवार पवल्फट दे तो आप क्या कहेंगे अपकी बार उचाना में क्या रहने वाला किन मुद्धो पर वोट डालेंगे बदलाओ जुरूरी है जी पहले सब देख लिए दुशिंद भी देख लिए अपरेंदर भी देख लिए सारे देख लिए अब आम अदमे की सरकार ले आना चाहते हैं अज र उनको भी पता चलेगा मामने भी थोड़ा है मर में भी जोसा हुआ है तो आप किस प्रकार देखते हैं क्या मुद्ध रहेंगे आपके किन मुद्धो पर वोट डालेंगे बदलाओ क्यों रहे हैं उचाना बदलाओ चाहता है यह तो परिवारवबाद की राजनी तियोरी है कभी उसका पोता बना दिया कभी उसका देखता बना दिया काम तो करते को नी काम कोई भी निकरकर राजी नहीं काम करें काम का प्यारा चाम का कौन प्यारा है तो कहता है कि बहुत सारे काम कियें करोडों का विकास कारी हुआ है विखास ये काक्चा में हुआ है आप उचाना में कोई भी गली देख लो एक भी गली पूरी तरह सुरक्षित नहीं है सारी टूटी-फूटी पड़ी है कोई काम नहीं होया यह तो खावाई यहां और चोथ शर्शाद के करा है यह तो इसको उसको अपने को छोड़ के उसको क के पास बोल्या था मनें तुम्हारे बॉट्टों जुरूत नहीं है किसे ने बोला था प्रेम लताया ने बोल्या था हां तो उनके बेटे को बोट देगी जनता यह तो जी दस साल मलाई खायक है वहीं आ गई दस साल पहले बीजेपी मलाई खाई है अब इनने देख लिया इदर है इसका रुजान माल तो वही है कट्टे का लेवल बदल्या है मलाई खाने का इनको आज़त लग चुकी है यह इनका वह तो है नहीं पर एक जगा टिक जेगा यह तो चिकना गड़ा कभी दर रोगा इदर रोगा ऐसे होगा तो कोन करेगा विकास कारी है किसी को तो डालेंगा शाना बदलाऊ चादा है बदलाऊ तो फ़र जंता साती जंता मन मनागे कि यह तो Het लेकिन आम आदमी पार्टी की ताकत है तो आप क्या चाहते हैं आपकी बार किन मुद्दो पर वोड डालेंगे आप मुद्दे तो चोड़े नहीं जिनोंने दोनों पर्टी जो इनलो अगर दी वह अब जे जेपी में तब दीलो चुकी है और कॉंग्रेस पर्टी है जो दिखाई देरी दी पहले बिरेंदर सिंग ने बीजेपी में मलाई चाटी है का काम किया अब वो कॉंग्रेस में आ गए त किसे अपना वो डेकर किसे अपनी मजबूती परदान करेंगे वो सबका अपना नीजी विचार लोगत तंतर में सबको अपना अधिकार है कोन किसको वोट डालेगा यहां पर कुछ बज़र्ग थे हुआ थे उनसे भी बात करने की कोशिस की हमने और उचाना विदानसभा को जाना क्या मुद्दे रहेंगे और किन्वी साथ विकास कारियों पर अपकी बार उचाना की जन्ता वोट डालेगी उचाना से पंजाब केसरी के लिए मैं मन्दी पिलानिया हूँ हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकान को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद